नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के वीडियो में। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि हम जॉब करते हुए भी अपने पीएफ अकाउंट से एडवांस क्लेम करके पैसा निकाल सकते हैं, लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि एडवांस क्लेम करने के लिए हमें वो एडवांस रीजन सिलेक्ट करना होता है, यानी कि वो कारण हमें बताना होता है जिस कारण के चलते हम अपने पीएफ अकाउंट से एडवांस क्लेम करके पैसा निकालना चाहते हैं। और पीएफ अकाउंट में कई सारे एडवांस रीजन है जिनके जरिए हम अपने पीएफ अकाउंट से एडवांस के रूप में पैसा निकाल सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं ऐसे ही एक एडवांस रीजन के बारे में बात करने वाला हूँ जिसका नाम है इलनेस एडवांस रीजन। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इलनेस एडवांस रीजन का मतलब क्या है। दूसरे पॉइंट में हम जानेंगे कि इलनेस एडवांस रीजन के जरिए हम अपने पीएफ अकाउंट से कितना पैसा निकाल सकते हैं। तीसरे पॉइंट में हम बात करेंगे कि इलनेस एडवांस रीजन के जरिए हम कितनी बार एडवांस क्लेम कर सकते हैं। और आखिरी पॉइंट में मैं आपको बताऊंगा कि इलनेस एडवांस रीजन से किए गए क्लेम कितने दिन में sattle होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों, इलनेस एडवांस रीजन के बारे में बात करने से पहले तो मैं आपको इस एडवांस रीजन के बारे में छोटी सी जानकारी देता हूँ कि इलनेस एडवांस रीजन एक ऐसा एडवांस रीजन है जिसे सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि इस एडवांस रीजन के जरिए सबसे ज़्यादा एडवांस क्लेम किए जाते हैं, क्योंकि इस एडवांस रीजन को इस्तेमाल करने की, यानी कि इस एडवांस रीजन के जरिए क्लेम करने की कोई भी शर्त नहीं है। इस एडवांस रीजन को कोई भी पीएफ मेंबर कभी भी इस्तेमाल करके एडवांस क्लेम कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि इलनेस एडवांस रीजन का मतलब क्या है। तो इलनेस का मतलब है बीमारी, यानी कि बीमार। तो पीएफ अकाउंट में इलनेस नाम का एक एडवांस रीजन है जिसमें कि पीएफ मेंबर के बीमार होने पर या उसके परिवार के किसी सदस्य के बीमार होने पर अगर उसे पैसों की जरूरत है तो वो इस एडवांस रीजन का इस्तेमाल करके अपने पीएफ अकाउंट से पैसा निकाल सकता है। अब बात करते हैं कि इलनेस एडवांस रीजन के जरिए एडवांस क्लेम करके हम अपने पीएफ अकाउंट से कितना पैसा निकाल सकते हैं। तो अगर आप इस एडवांस रीजन के जरिए एडवांस क्लेम करेंगे तो आपको कितना अमाउंट मिलेगा, इसका कोई फिक्स अमाउंट नहीं बताया है, लेकिन इलनेस एडवांस रीजन के जरिए आप अपने छह महीने की सैलरी जितना अमाउंट निकाल सकते हैं या फिर आपके पीएफ अमाउंट में टोटल जितना अमाउंट है उतना आप निकाल सकते हैं, लेकिन इन दोनों अमाउंट में से जो भी कम अमाउंट रहेगा वही आपको मिलेगा। अब बात करते हैं कि इलनेस एडवांस रीजन को हम कितनी बार इस्तेमाल कर सकते हैं और कितनी बार इस एडवांस रीजन के जरिए हम एडवांस क्लेम कर सकते हैं। तो देखिए, इलनेस एडवांस रीजन को इस्तेमाल करने की वैसे तो कोई लिमिट नहीं है, आप कितनी भी बार इस एडवांस रीजन को इस्तेमाल करके एडवांस क्लेम कर सकते हैं। लेकिन कुछ समय पहले इलनेस एडवांस रीजन को इस्तेमाल करने की एक लिमिट लगाई है। वो लिमिट ये है कि अब से इस एडवांस रीजन के जरिए आप एक महीने में सिर्फ एक ही बार क्लेम कर सकते हैं। इलनेस एडवांस रीजन को इस्तेमाल करने की ये लिमिट भी इसलिए लगाई गई है क्योंकि कुछ पीएफ मेंबर्स ऐसा करते थे कि जैसे ही उनका एक इलनेस का क्लेम sattle हुआ वैसे ही वो दूसरा इलनेस का क्लेम सबमिट कर देते थे, जिस वजह से पीएफ ऑफिस में कई सारे क्लेम सबमिट होते थे और इसी कारण से epfo ने इलनेस एडवांस रीजन को इस्तेमाल करने की ये लिमिट लगाई है। तो आप इस एडवांस रीजन के जरिए कितने भी बार एडवांस क्लेम कर सकते हैं, लेकिन शर्त बस इतनी सी है कि आप इस एडवांस रीजन के जरिए महीने में सिर्फ एक ही बार क्लेम कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि इलनेस एडवांस रीजन के जरिए किए गए एडवांस क्लेम को sattle होने में कितने दिन का समय लगता है। तो इस एडवांस रीजन के जरिए किए गए क्लेम को sattle होने में दो हफ्तों का समय लगता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि इस एडवांस सीजन के द्वारा किए गए क्लेम को सेटल होने में दो हफ्ते का ही समय लगे, क्योंकि क्लेम सेटल होने का कोई भी फिक्स टाइम नहीं है। तो इलनेस एडवांस सीजन से किए गए क्लेम को सेटल होने में दो हफ्ते का समय लगता है, लेकिन कई बार ये क्लेम दो हफ्ते से कम समय में भी या फिर दो हफ्ते से ज्यादा समय में भी सेटल होते हैं। लेकिन अगर आपके क्लेम को सेटल होने में दो हफ्ते से ज्यादा का समय लगता है, यानी कि आपका क्लेम दो हफ्ते तक सेटल नहीं होता है और वो दो हफ्ते से ज्यादा समय तक अंडर प्रोसेस में ही रहता है, तो उस क्लेम को किस तरह से सेटल करवाते हैं उसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है। उस वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा। दोस्तों ये थी कुछ जानकारियां इलनेस एडवांस सीजन के बारे में। उम्मीद करता हूँ कि इलनेस एडवांस सीजन से जुड़े सभी पॉइंट को मैं आपको आसानी से समझा पाया हूँ। वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें, चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।